यहाँ पर बोला गया है ये एक फंक्शन दिया हुआ है जिसको बोला गया है f x equal to one upon में एक्स, और यहाँ पर क्या है, रियल टू रियल नंबर तक जाएगा ये, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर मैं इस फंक्शन में और कुछ बता देता हूँ। जैसे ये जो फंक्शन है, आप ये कह सकते हो कि x जो है ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, यानी x belong नहीं करना चाहिए ज़ीरो के, यानी x जो है ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। अगर ऐसा हो गया तो ये फंक्शन डिफाइन नहीं होगा। तो सबसे पहले मैंने बताया था कि वन वन फंक्शन को कैसे डिफाइन करते हैं। तो वन वन फंक्शन के लिए मैंने एक कंडीशन बताई थी कि जो एफ एक्स है उसको एफ वाई के इक्वल रख दीजिए, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्या है कि ये जो है एफ एक्स क्या है, वन अपॉन में एक्स, और इसको क्या लिखना है हम, वन अपॉन में वाई, यानी जहाँ पर एक्स है वहाँ पर हम वाई कर देंगे, ठीक। और अगर ये दोनों इक्वल आते हैं, अब जैसे देखिए मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्रॉस मल्टीप्लाई करने पे y equal to x, यानी x equal to Y, यानी ये प्रूफ हो गया, ठीक है ना। अगर ये x और y equal हो जाते हैं तो वो वन वन फंक्शन कहलाता है मेरा, ठीक। तो ये तो समझ में आ गया। और x आप कह सकते हो कि दोनों ही x y दोनों ही रियल फंक्शन में आएंगे, यानी आर के अंदर आएंगे। तो वन वन तो बहुत सिंपल है। उसके बाद मैं कहता हूँ ऑन टू। देखिए ऑन टू के लिए मैंने बताया था कि जो एफ एक्स है उसको आप y के इक्वल रख दीजिए, ठीक। अब एफ एक्स क्या है, यहाँ पर ये वन बाय एक्स और y। अगर यहाँ पर x जो है सिंगल निकल आता है तो आप कहोगे कि ये फंक्शन हो जाएगा, यानी ऑन टू फंक्शन हो जाएगा। अब कहने का मतलब क्या है, मैंने अगर क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पर क्या आया एक्स वाई, ठीक, और यहाँ पर वन अपॉन वाई और इक्वल टू एक्स, यानी यहाँ पर जो है एक्स जो है अकेला छूट गया, और एक्स जो है यहाँ पर आप कह सकते हो आर के अंदर ही आएगा। बस कंडीशन ये है कि वाई जो है इक्वल नहीं होना चाहिए ज़ीरो के। अब देखिए एवरी फंक्शन, अब देखिए कोई भी वैल्यू रख लीजिए आप y की, वो किसके अंदर आएगा, रियल नंबर के अंदर आएगा, ठीक है, कोई भी। तो आप ये कहोगे कि ये वन वन फंक्शन भी है और ऑन टू फंक्शन भी है, इसको दोनों को कंबाइनली कह सकते हो कि ये बाइजेक्टिव फंक्शन है, ठीक है, बाइजेक्टिव या बाइजेक्शन भी बोल सकते हो, ठीक है। I hope कि ये क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर वन सिंपल है। वन वन में क्या करते हैं, एफ एक्स को बराबर कर लेते हैं, या फिर कुछ क्वेश्चंस में ऐसे भी कर लेते हैं, एक्स वन ले लेते हैं और या फिर एफ एक्स टू। बस इतना याद रखना, जो एक्स एंड वाई हैं वो दोनों ही आर से बिलोंग करते हैं, तभी हम प्रूफ करेंगे। अगर दोनों ही ये नंबर are में आते हैं, यानी रियल नंबर में आते हैं, तो वन वन प्रूफ करने के लिए क्या करना है, f x equal to f y करना है, जिसमें एक्स और वाई को इक्वल करके दिखाना होगा। अगर इक्वल आ रहे हैं तो आप कहोगे कि ये क्या है, वन वन फंक्शन है। ऑन टू में क्या है कि एफ एक्स है उसको वाई के इक्वल रखते हैं और सिंगल ही हम एक्स निकालते हैं। अगर सिंगल ही एक्स निकल गया, पॉसिबल है, तो आप कहोगे वो ऑन टू फंक्शन है। और ये जो है, ये जो आपका आर है, यानी ये जो फंक्शन आ रहा है बी, इस ये बिलोंग करना चाहिए आर के अंदर, ठीक है, और ये आर के अंदर ही आता है। केवल एक है कि एक कंडीशन ऐसी है यहाँ पर वाई को इक्वल नहीं करना जीरो के, ठीक। मैं कहूँगा ये दोनों ऑन टू फंक्शन हो गए। आगे करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड इसका। अब देखिए यहाँ पर एक सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है कि इस फॉर्म में दे रखा है, वन वन प्रूफ करना है। तो मैंने बताया था वन वन प्रूफ करने के लिए एफ एक्स और एक्स, ठीक है, एक्स यानी ये क्लियर। तो यहाँ पर ए वाले फंक्शन लिखे जाएंगे, ए वाले फंक्शन लिखे जाएंगे, वन है, टू है, थ्री है। यहाँ पर बी वाले फंक्शन लिखे जाएंगे, फोर है, फाइव है, सिक्स है एंड सेवन है, ठीक। तो यहाँ पर बहुत सिंपली आप एक्सप्लेन कर सकते हो। अगर मान लीजिए वन से फोर जाता है, ठीक है, वन फोर हो गया, टू से फाइव जाता है, टू फाइव हो गया, ठीक है, थ्री से सिक्स जाता है, यानी यहाँ पर सिंगल मैपिंग हो रही है एक हर एक फंक्शन की, ठीक है। यानी ये तो आप बहुत सिंपल ही कह सकते हो कि यहाँ पर सिंगल मैपिंग हो रही है, यानी आप इसको कह सकते हो कि जो ए है वन टू थ्री एंड जो बी है फोर फाइव सिक्स एंड सेवन, यानी ये जो फंक्शन है ए से बी में जा रहा है, ठीक है। यानी अगर मैं कहूँ ये ए है और ये बी है, तो यहाँ पर हर एक की सिंगल मैपिंग हो रही है, ठीक है ना। तो आप इस फंक्शन को सेटिस्फाई कर रहा है, यानी फंक्शन जो ऊपर हमने लिया है इसको सेटिस्फाई कर रहा है, one four two five and three six, ठीक है, ये कह सकते हो आप, ये सेटिस्फाई कर रहा है इसको, यानी इसी के अकॉर्डिंगली जो है यहाँ बन रहा है, ठीक। तो आप यहाँ पर एक छोटी सी लाइन यहाँ पर इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, जो एफ वन है यानी ये वाला एक्स अगर डालते हैं तो क्या आता है आपका, फोर आता है। एफ टू है अगर डालते हैं तो क्या आता है, फाइव आता है, और एफ थ्री डालते हैं तो आपका क्या है, सिक्स डालता है, ठीक है। अच्छा, ये जो नंबर हैं यानी ये वाले जो नंबर होते हैं, ये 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 कलेक्टिवली क्या कहलाते हैं हमारे, रेंज, ठीक है। और ये जो नंबर बचे ऊपर वाले ये साइड में, ये कहलाते हैं हमारे डोमेन, ठीक है। और ये ओवरऑल जो नंबर हैं इसको कोडोमेन बोलते हैं, ठीक है, कोडोमेन। तो आप यहाँ पर बोल सकते हो it is seen the images of distinct element element of A under F are distinct. बस एक छोटी सी लाइन लिख के आप ये कह सकते हो it is one one function, F is one one function. ठीक, तो कन्फ्यूज़न नहीं होनी है कि अगर इस तरीके से क्वेश्चन अगर दे दे, ठीक है, तो ये समझाना था। आगे देखते हैं, थोड़ा सा और हैवी क्वेश्चन देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर वन वन पूछा तो आप कह सकते हो ये वन वन प्रूफ हो गया, ऑन टू नहीं पूछा यहाँ पर, ठीक है। ऑन टू के लिए क्या है, मैनी इमेजेस होने चाहिए थे यहाँ पर और नंबर्स होने चाहिए थे, ठीक। आगे करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और एन सी ई आर टी का ही क्वेश्चन है ये। अब देखिए यहाँ पर एक फंक्शन दिया हुआ है, ठीक, ये फंक्शन आपको दिख रहा होगा, एक फंक्शन दिया हुआ है और यहाँ पर बोला गया है ए के अंदर, यानी जो फंक्शन ए होगा ऐसे करके आप इसको कह सकते हो ए, और ये बी है आपका, इसको कह सकते हो आप बी। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हो कि इसका फंक्शन इसमें आना चाहिए, ठीक। तो अब देखिए यहाँ पर इस बात को समझिए, जैसे मैं यहाँ पर क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो ए है, ए के अंदर यानी जो पहला वाला फंक्शन होगा एफ एक्स, ए के अंदर आर जो है यानी जो रेंज है वो थ्री नहीं होनी चाहिए, ठीक है। एंड जो बी है, जो आपका रेंज आएगा यानी ये जो आएगा रेंज, इसके अंदर क्या हो, वन नहीं आना चाहिए, तब जो है यहाँ पर फंक्शन प्रूफ होगा। अब कहने का मतलब क्या है, अब जैसे मैं आपको बता देता हूँ, जो एफ है ए से बी के अंदर जा रहा है और डिफाइन करता है, इस डिफाइन क्या डिफाइन करता है, ये फंक्शन, ठीक है, एफ एक्स इक्वल टू ये वाला फंक्शन पूरा एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री। अब देखिए हमने क्या लिखना है कि लेट कर लेते हैं हम, जो एक्स और वाई हैं वो नंबर जो दोनों हैं वो किससे आते हैं, ए से आते हैं। हमने ये प्रूफ करने के लिए ये करते हैं हम लोग, यहाँ पर आर तो दे नहीं रखा ना, रियल नंबर से रियल नंबर, तो इसी फंक्शन को लेकर चलते हैं, यानी जो पहले एलिमेंट लिए हमने एक्स और वाई दोनों किस नंबर से आते हैं, इस ए के फंक्शन से आते हैं। तो प्रूफ करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, एफ एक्स इक्वल कर देते हैं एफ वाई के, ठीक है। और अगर ये वन वन होगा तो यहाँ पर एक्स और वाई इक्वल आएंगे, तब ये वन वन होगा, ठीक है, तब वन वन होगा ये। तो देखते हैं कि प्रूफ करके है कि नहीं है। तो एफ एक्स क्या है आपका, x minus two x minus three, ठीक है, और यहाँ पर क्या लिखेंगे, वाई माइनस टू और वाई माइनस थ्री, यानी सेम एलिमेंट बस वाई जगह चेंज कर देंगे। अब देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स माइनस टू को इससे वाई माइनस थ्री से, और यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई कर देंगे वाई माइनस टू को एक्स माइनस थ्री और बारी बारी जो है मल्टीप्लाई कर लेंगे, इसको इससे करेंगे तो एक्स वाई आएगा आपका, इसको इससे करेंगे तो क्या आएगा, माइनस थ्री एक्स आएगा आपका, फिर इसको इससे करेंगे तो माइनस टू वाई आएगा, और इसको इससे करेंगे तो प्लस सिक्स आएगा। ऐसे ही हम इसको करेंगे, इसको करेंगे तो यहाँ पर वाई एक्स आएगा, जिसको हम एक्स वाई लिख सकते हैं। फिर इसको इससे करेंगे तो माइनस थ्री वाई आएगा, इसको इससे करेंगे तो माइनस टू एक्स आएगा, और इसको इससे करेंगे तो प्लस सिक्स आएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ से ये कट जाएगा क्योंकि यहाँ देखिए माइनस होगा, और आप ये भी कह सकते हो ये सिक्स से ये सिक्स भी कट जाएगा, तो क्या बचेगा, three x minus two y, और उसके बाद आगे यहाँ से ये बच गया थ्री वाई और माइनस टू एक्स। ठीक है, ये उधर जाएगा तो इस तरीके से कर लेते हैं three x plus two x, यहाँ आ गया टू एक्स और equal to minus three y और प्लस में टू वाई। तो देखिए यहाँ सॉल्व करेंगे तो माइनस एक्स और यहाँ करेंगे तो माइनस वाई, और ये माइनस से माइनस कट जाएगा और एक्स और वाई। तो ये कह सकते हो कि ये जो फंक्शन है वन वन फंक्शन, ठीक है, ये जो फंक्शन है आपका प्रूफ हो गया है। थोड़ा सा मैं आगे कर देता हूँ इसको, ठीक है। आप ये कह सकते हो कि एक्स और वाई जो है इक्वल हो गया यहाँ पर, ठीक, यानी एफ एक्स एफ वाई के इक्वल हो गया। अब देखिए, तो देखिए हमने एक्स और वाई प्रूफ कर दिया, तो एक्स वाई जब प्रूफ हो गया तो आप ये कह सकते हो कि ये क्या है, it is one one function. ठीक है, अब देखिए आगे प्रूफ करते हैं हम लोग इसको ऑन टू, क्या प्रूफ करते हैं, ऑन टू। अब देखिए ऑन टू प्रूफ करने के लिए मैंने आपको बताया था कि हमें क्या करना होता है कि जो एफ एक्स है उसको वाई के इक्वल रखना होता है। ठीक, तो हम देखते हैं एफ एक्स क्या था हमारा, एफ एक्स था हमारा x minus two x minus three equal to y. ठीक, यहाँ पर हम लोग एक्स को निकालने की कोशिश करते हैं कि एक्स क्या है, सिंगल ही निकालते हैं हम इसको, x minus two x minus three equal to y, और यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे एक्स माइनस थ्री, और फिर हम यहाँ पर इसको आगे सॉल्व करेंगे एक्स वाई, और ये आ गया थ्री वाई। ठीक है, फिर हम इसको इधर ले जाएंगे एक्स माइनस एक्स वाई, और यहाँ पर इसको इधर की तरफ ले जाएंगे थ्री वाई माइनस में, सॉरी प्लस में आएगा टू यहाँ पर। ठीक, और यहाँ से हम लोग एक्स कॉमन निकाल लेंगे, तो यहाँ पर क्या बच गया one y equal to थ्री वाई प्लस में टू, और यहाँ से हम इसको इधर की तरफ भेज देंगे। अच्छा, इसको पहले लिख लेता हूँ और इसको बाद में थ्री वाई, और ये आ गया आपका वन वाई, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर x तो आ गया। अब x के लिए यहाँ पर हम देखेंगे कि पहले के लिए हम क्या कह रहे थे कि अगर यहाँ देखिए a, a अगर यहाँ पर अगर मैं थ्री डाल देता, देखो यहाँ पर बोला गया ना रेंज, अगर मैं यहाँ थ्री डाल दूंगा तो फंक्शन क्या हो जाएगा, not define, क्योंकि यहाँ पर ज़ीरो हो जाएगा। ऐसे ही b के लिए जो b वैल्यू आई है मेरे पास, उसमें क्या है कि r में मैं क्या नहीं डालूंगा, वन नहीं डालूंगा, अदरवाइज फंक्शन क्या होगा मेरा, not define हो जाएगा। क्या ये प्रूफ करता है? पहला तो प्रूफ करता है, यानी आर के अंदर थ्री मत डालिए, हाँ ठीक है। बी के अंदर भी ऐसा हो सकता है कि वन मत डालिए। तो यहाँ देखिए कि देखिए यहाँ पर अगर मैं वाई के अंदर जैसा बी है, बी बोला गया है ना यहाँ पर आर माइनस वन, ये मत करिएगा। अब ऐसे ही यहाँ पर देख देखिए कि अगर y के अंदर मैं वन डाल दूंगा तो क्या होगा, ज़ीरो हो जाएगा, तो y जो है वन के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ तो प्रूफ हो गई, ठीक है। ये ये वाली जो रेंज थी ये प्रूफ हो गई है हमारी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमें यहाँ नहीं छोड़ना है। अगर यहाँ पर ऐसा होता कि भाई हमें ये बताइए कि आर से आर में जा रहा है तो हमारा यहीं प्रूफ हो जाता, लेकिन यहाँ पर इन्होंने बोला है कि ए से, यानी ए से बी के अंदर जा रहा है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम आगे कैसे प्रूफ करेंगे। जो हमारा जो x आया है two minus three y one minus y, इसको मैं एफ एक्स, एफ एक्स हमारा क्या था, हमारा एफ एक्स था एक्स माइनस टू और एक्स माइनस थ्री। अगर मैं एफ एक्स की जगह ये जो एक्स है इसके अंदर मैं ये वैल्यू डालूँ, ये वाली, तो केवल केवल मेरा क्या बचना चाहिए, वाई बचना चाहिए, तो मेरा क्या है, प्रूफ हो जाएगा ये ऑन टू फंक्शन है। तो हम देखते हैं एफ एक्स के अंदर हम क्या डालते हैं, टू थ्री वाई अपॉन में one minus y equal to, अब इसके अंदर डालेंगे, देखिए ध्यान से देखिए, two minus three y upon में one minus y minus two, और फिर एक्स के अंदर दोबारा ये डालेंगे two minus three y one minus y minus three. अब देखिए जब इसको हम लोग, अब इसको, अब देखिए जैसे हमने डाल दिया, अब इसको हम सॉल्व करेंगे, जब सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका टू माइनस थ्री वाई और माइनस टू और ये ब्रैकेट में वन वाई और अपॉन में वन माइनस वाई और फिर एक और टू माइनस थ्री वाई और ये थ्री और वन बाय और यहाँ पर वन माइनस वाई। तो देखिए ये और ये तो कट जाएंगे, ठीक है। तो फाइनली आपका यहाँ पर, अ, जो बचेगा तो आप ये कह सकते हो कि टू माइनस थ्री वाई और माइनस टू और ये प्लस में आप क्या कह सकते हो टू वाई हो जाएगा, और अपॉन में यहाँ पर आप कह सकते हो टू माइनस थ्री वाई और माइनस थ्री और प्लस में थ्री वाई। देखिए यहाँ से ये और ये तो कट गया और यहाँ से ये और ये कट गया, क्या बच गया ऊपर माइनस थ्री वाई और प्लस टू वाई। इसको करेंगे तो क्या आएगा, खाली वाई आएगा माइनस का, और यहाँ पर आएगा माइनस वन। जब इसको सॉल्व करेंगे तो माइनस से माइनस कट गया, केवल आ गया वाई, ठीक है। तो मैंने यही कहा था कि ऑन टू को प्रूफ करने के लिए यही है कि हमें ये जो वैल्यू है एफ एक्स के अंदर यही वैल्यू जो डालेंगे वो अगर वाई के, वाई को प्रूफ कर देती है, वाई के इक्वल आ जाती है, तो हम कहेंगे ये ऑन टू फंक्शन है, ठीक है। तो I hope कि ये क्वेश्चंस जो है मैंने समझाए हैं, समझ आए होंगे। तो इसी के साथ एक और एक छोटा सा क्वेश्चन है, उसको भी लेके समझ लेते हैं कि कहने का क्या मतलब है। अब देखिए यहाँ पर सीधा सीधा मैं समझा देता हूँ वन वन के फंक्शन के अंदर कि ये जो फंक्शन है एफ एक्स, इसको मैं एफ वाई के इक्वल रख देता हूँ, ठीक है। जैसे थ्री फोर एक्स और यहाँ पर थ्री आप कह सकते हो फोर वाई। अब इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ से ये तो कट जाएगा, देखो उधर जाएगा माइनस, तो क्या बच गया फोर एक्स और equal to minus four y, और ये फोर से फोर भी कट जाएगा तो एक्स वाई प्रूफ, यानी आप कह सकते हो ये वन वन फंक्शन प्रूफ हो गया, ठीक है। ये वन वन फंक्शन प्रूफ हो गया, सिंबल है वन वन फंक्शन का। ऑन टू फंक्शन के लिए आप क्या करेंगे कि जो आपका एफ एक्स है वो वाई के इक्वल रखेंगे, ठीक है, और एफ एक्स की वैल्यू क्या है three minus four x equal to y. यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकालने के लिए आप क्या करोगे, यहाँ से इसको माइनस करोगे वहाँ जाके और डिवाइड में इसको ले जाओगे, फिर जो यहाँ पर फोर एक्स था, ठीक है ना, इसको डिवाइड में ले जाओगे, यानी ये आ जाएगा आपका इस तरीके से वाई माइनस थ्री अपॉन में माइनस फोर, ठीक है। इसको आप ऐसे लिख सकते हो एक्स इक्वल टू, यानी यहाँ से माइनस कॉमन निकालेंगे तो ये थ्री माइनस वाई अपॉन में फोर, इसको ऐसे लिख सकते हो, ठीक। ये दिखाई दे रहा होगा प्रॉपर, थोड़ा सा मैं और ऊंचा कर देता हूँ इसको। अब इसी को यानी जो एफ एक्स आया है आपका ऑन टू प्रूफ करने के लिए, एफ एक्स को आप जो वैल्यू आ रही है थ्री फोर एक्स, यानी जो ये एफ एक्स है ना, इसके अंदर ये वाली वैल्यू डाल दोगे थ्री वाई और फोर, इस फंक्शन के अंदर, इस फंक्शन के अंदर थ्री माइनस फोर और ये फंक्शन के अंदर थ्री वाई, और, और ऐसा करने पर अगर ये वाई आता है तो आप कहोगे ये ऑन टू फंक्शन है। देखिए आगे सॉल्व करते हैं, देखिए ये फोर से फोर तो कट जाएगा, क्या बच गया यहाँ पर माइनस थ्री वाई बच गया। आगे सॉल्व करते हैं इसको, थ्री माइनस थ्री और ये प्लस वाई हो जाएगा, और देखिए आपका जो इसके लिए जो वैल्यू थी आपकी थ्री वाई वो प्रूफ कर गई वाई के लिए, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि ये फंक्शन जो है ऑन टू फंक्शन है, ठीक है। I hope कि ये क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। तो आप यहाँ पर ये भी कह सकते हो वन वन फंक्शन प्रूफ हो गया and on to function proof हो गया, तो ये बाइजेक्शन भी प्रूफ हो गया आपका, ठीक है। जो ज़्यादातर क्वेश्चन होते हैं वो ऐसे प्रूफ करने होते हैं आपको, ठीक है। कंपोजिट फंक्शन, कि कंपोजिट फंक्शन क्या होते हैं, ठीक। देखिए जैसे एक सिंपल सा अगर मैं एक वेन डायग्राम के थ्रू समझाने की कोशिश करूँ तो देखिए सिंपल है कि जैसे हम लोग यहाँ पर अगर ए मेरे पास कोई सेट है एक्स के एलिमेंट, और यहाँ पर मैं क्या करता था, एफ एक्स निकालता था, ठीक है, जिसको मैं बी बोलता हूँ, इसको मैं क्या करता था, एफ एक्स निकालता था, और इसके एलिमेंट यहाँ पर प्लॉट होते थे, तो यहाँ पर एफ एक्स आता था मेरा, इससे पहले हमने देखा था, ठीक। उसके बाद अगर मान लीजिए इसके एलिमेंट जो निकलते हैं वो किसी दूसरे एलिमेंट में जाएं, किसी दूसरे एलिमेंट में जाएं, ठीक, तो उसको मैं कह सकता हूँ वो क्या होंगे आपके जी एफ एक्स, यानी ये कह सकते हो आप, यानी ये सी, यानी यहाँ पर आपके दो फंक्शन मिले एक साथ, जिसको हम बोलते हैं कंपोजिट फंक्शन। यानी कहने का मतलब यहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ पर यहाँ से यहाँ गए, तो इसको बोलेंगे गॉफ, इसको बोलेंगे गॉफ। देखिए जैसे यहाँ पर मैं एक क्वेश्चन ले लेता हूँ, उसके फॉर्मेट से समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे देखिए मेरे पास एक क्वेश्चन है जिसमें मैं बोलता हूँ कि मेरे पास एफ एक्स कोई फंक्शन है जिसमें मान लीजिए एक्स प्लस टू है, और जी एक्स मेरे पास कोई फंक्शन है जिसमें मान ले लीजिए कि ये है मेरे पास एक्स का स्क्वायर, ठीक। तो कंपोजिट फंक्शन का मीनिंग होता है कि अगर एफ एक्स, यानी अगर बोला जाए कि फॉग निकालिए, तो इसका मतलब होगा कि जो एफ एक्स है यानी इसके अंदर जी एक्स की वैल्यू डलेगी, ठीक। अब देखिए फॉग का मतलब क्या है कि जो एफ है उसके अंदर क्या है, जी एक्स की वैल्यू डलेगी, ऐसे फंक्शन को कहते हैं कंपोजिट फंक्शन। अब कहने का मतलब क्या है कि मेरे पे जो फंक्शन है एक्स प्लस टू, अगर मैं सिंपल एक्स एफ एक्स की बात करूँ तो इसमें मुझे कौन सी वैल्यू डालनी है, जी एक्स की, यानी ये जो एक्स है ना इसमें किसकी वैल्यू डालनी है, पूरी जी एक्स की, यानी ये जी एक्स क्या है, ये है मेरे पास, तो पूरा वैल्यू मैं डाल लूँगा इसके अंदर, क्या डालूँगा, एक्स का स्क्वायर प्लस में टू, ठीक। तो इसको बोलेंगे ये क्या है, फॉग। अब देखिए थोड़ा सा और समझ लेते हैं, कई बार क्या है समझ नहीं आता है। अब जैसे मान लीजिए गॉफ है, तो गॉफ को निकालने के लिए क्या करेंगे, जी को बाहर और जी के अंदर क्या वैल्यू, एफ एक्स की, ठीक। और जी क्या था आपका, यानी जी है क्या आपका एक्स प्लस टू, और इसके अंदर मैं क्या डालूंगा, एफ एक्स की वैल्यू डालूंगा। किसकी वैल्यू डालूंगा, एफ एक्स की। तो एफ एक्स की वैल्यू क्या है, आप कहोगे सीधा एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और इसको आप खोल देंगे, आप कहोगे x square plus four plus four x, ये आइडेंटिटी आप खोले तो ये आएगा। क्लियर। अगर कुछ क्वेश्चंस और हैं उससे भी देख लेते हैं, जिससे समझ में आ जाएगा ईजिली। अब देखिए, जैसे मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन लिया जिसमें मैंने बोला कि जो एफ एक्स है मेरे पास क्या है, three x plus two upon में फोर, ठीक, और जी एक्स है मेरा क्या, सिक्स एक्स प्लस फोर। अब देखिए अगर मैं बोलता हूँ कि फॉग निकालिए, ठीक, अगर मैं बोलता हूँ फॉग निकालिए और अगर मैं बोलता हूँ गॉफ निकालिए, तो यानी कंपोजिट फंक्शन निकालने को बोल रहे हैं। कहने का मतलब क्या है कि अगर फॉग निकालना है तो फॉग निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एफ यानी जो जी की वैल्यू है उसके अंदर डालनी पड़ेगी जी एक्स, ठीक है, यानी जो भी फंक्शन होगा एफ का उसके अंदर क्या है, जी एक्स डालना पड़ेगा। अब जैसे ये है three, three x plus two है, ये है मेरा एफ एक्स, उसके अंदर क्या डालना होगा, जी एक्स की वैल्यू डालनी पड़ेगी। अब थ्री, अब एक्स क्या है मेरा यहाँ पर, ये पूरा वैल्यू जी एक्स का, ठीक है, ये मैं पूरी वैल्यू डाल दूंगा सिक्स एक्स प्लस फोर, ठीक, प्लस में टू अपॉन में फोर, और जो भी वैल्यू आएगी ये क्या होगी, फॉग होगी, ठीक है। आप मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, यानी यहाँ पर एटीन एक्स प्लस में ट्वेल्व प्लस में टू अपॉन में फोर, और यहाँ पर आगे इसको सॉल्व कर लेते हैं, यहाँ पर होगा एटीन एक्स प्लस में फोर्टीन अपॉन में फोर, काट दीजिए इसको कॉमन लेके, यहाँ पर अगर आप कॉमन लेंगे तो क्या होगा टू, यहाँ आएगा नाइन एक्स प्लस में सेवन और नीचे क्या है फोर, यानी फाइनली आपकी वैल्यू जो आ गई, ठीक है। तो इसको बोलेंगे ये क्या है, फॉग, यानी ये क्या है, कंपोजिट फंक्शन। आगे अगर मान लीजिए सीधा यहाँ पर बोलता गॉफ निकालिए, गॉफ, तो यानी जी की जो वैल्यू है उसके अंदर किसकी वैल्यू डालनी होगी, एफ एक्स की, ठीक है, यानी ये क्लियर, उसको बोलते हैं गॉफ। डायरेक्टली आप कह सकते हो यहाँ पर कि जो आपका जी का फंक्शन क्या था, जी एक्स प्लस फोर, तो यहाँ पर एक्स क्या होगा इसके लिए, एक्स यहाँ पर होगा ये, ये जो एक्स है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एफ एक्स की वैल्यू डालनी पड़ेगी जी एक्स के अंदर। तो यहाँ पर है three x plus two upon में फोर प्लस में फोर, ठीक है। तो जो भी आंसर आएगा इसको सॉल्व करने पर वो क्या होगा, गॉफ होगा। यहाँ पर काट सकते हैं, यहाँ थ्री आ गया, यहाँ टू आ गया, ठीक है। और उसके बाद आगे इसको सॉल्व कर सकते हैं, नाइन एक्स और उसके बाद ये आ गया थ्री टू जा सिक्स और प्लस में फोर अपॉन में टू, और ये फाइनली आपका आ गया नाइन एक्स प्लस में टेन अपॉन में टू, ठीक है। तो कई बार बोला जाता है कि बताइए फॉग और गॉफ इक्वल हैं, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं फॉग और गॉफ जो हैं, ठीक है, इक्वल नहीं है, ठीक। तो I hope कि ये कॉम्पोजिट फंक्शन आपको समझ में आ रहे होंगे। इसी के साथ थोड़े से क्वेश्चन और लेते हैं हम इसमें। अब देखिए जैसे यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है show that if f seven by five R three by five is defined by fx equal to 3x4 upon में 5x minus 7 and r 3 by 5 is defined by gx equal to 7x plus 4 और 5x minus 3, then fog इसको बोला गया IA and gof इसको बोला गया IB, ठीक है। तो देखिए बहुत सिंपल है, इसमें डायरेक्टली ये पूछने की कोशिश कर रहा है कि बताइए कि गॉफ क्या है और आपका फॉग, फॉग क्या है, इसमें ये पूछ रहा है। और ये पूछने की कोशिश कर रहा है कि वेयर अगर आपके कह सकते हो आर जो है three by five and B जो है आपका आर सेवन बाय फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर यह पूछ रहा है कि आप ये बताइए कि आई ए इक्वल होगा आई बी के, ठीक है, डायरेक्टली ये पूछ रहा है। देखिए बहुत सिंपल है, इसमें आई ए रिप्रेजेंट करता है फॉग को, आई ए रिप्रेजेंट करता है फॉग को, आई बी रिप्रेजेंट करता है गॉफ को। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि फॉग और गॉफ इक्वल है, ठीक है, इसमें ये पूछने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे आई ए इक्वल है आई बी के, ठीक, इसको मैं दूसरे पेन से कर लेता हूँ ताकि आपको समझ में आ सके। अब देखिए सबसे पहले मेरे को निकालना क्या है, ये निकालना है, ठीक। अच्छा अब मैं एफ एक्स लिख लेता हूँ ताकि आपको समझ में आए। एफ एक्स मैंने लिख लिया थ्री एक्स प्लस फोर और फाइव एक्स माइनस सेवन। अब देखिए यहाँ पर इसका मीनिंग समझिए, इसका मीनिंग क्या बोला गया है। इसका मीनिंग बोला गया है कि एफ के अंदर आप सेवन बाय फाइव मत डालना, नहीं तो ये ज़ीरो हो जाएगा, यानी नॉट डिफाइन हो जाएगा फंक्शन। कहने का मतलब क्या है कि नीचे जो है अगर आप सेवन बाय फाइव डालते हैं, अब देखिए जैसे कहने का मतलब क्या है कि अगर मैं थोड़ा सा साइड में समझाने की कोशिश करूँ कि जैसे मान लीजिए नीचे डिनोमिनेटर का हमने लिया ये, और अगर मैं ये डाल लेता हूँ तो क्या हो जाएगा, थ्री बाय फाइव, सॉरी ये आपका seven by five, seven by five minus seven, तो ये फाइव से फाइव कट गया, सेवन माइनस सेवन यानी ज़ीरो आ गया, और ज़ीरो के लिए फंक्शन डिफाइन नहीं होगा। तो इसलिए ये बोला गया यहाँ पर कि रेंज के अंदर ये नहीं आना चाहिए, ठीक है, और रेंज के अंदर ये नहीं आना चाहिए, ठीक, और इसके अंदर ये नहीं आना चाहिए फॉग के अंदर नीचे थ्री बाय फाइव, नहीं तो यहाँ पर ये ज़ीरो हो जाएगा। आप देख सकते हो, समझ सकते हो इसको। तो एफ एक्स है और यहाँ पर दे रखा है जी एक्स, ये कितना दे रखा है जी एक्स, जी एक्स दे रखा है ये seven x plus four upon में फाइव एक्स माइनस थ्री, ठीक। तो आपने फॉग निकालना है, ठीक है, और फॉग निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जी एक्स के अंदर वैल्यू डालनी पड़ेगी, ठीक। तो ये है थ्री अपॉन में एक्स की वैल्यू क्या है, ये है, ध्यान से देखिए, seven x plus four upon में five x minus three plus में फोर अपॉन फाइव, फिर एक्स की वैल्यू डालनी पड़ेगी सेवन एक्स प्लस में फोर अपॉन में five x minus three minus में सेवन, ठीक है। ये क्या निकाल रहा हूँ मैं, ये निकाल रहा हूँ मैं फॉग, ठीक है। और फॉग कैसे निकलेगा, इस तरीके से, यानी जी एक्स की वैल्यू डलेगी। तो आपके अं-, आपको समझ में आ गया होगा, यानी ये एक्स के अंदर मैंने किसकी वैल्यू डाली है, जी एक्स की वैल्यू डाली है, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करोगे, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कुछ इस तरीके से शो होगा ये, आप कह सकते हो इसको फोर्टी वन एक्स अपॉन में फोर्टी वन, मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, और इसकी कटिंग करोगे तो ये डायरेक्ट आ जाएगा एक्स, ठीक है। इसी के बाद आप निकालोगे गॉफ, ठीक, गॉफ में यानी जी एफ एक्स, यानी जी के अंदर जो है, यानी ये सेवन और फिर ये वाली वैल्यू डाल लोगे आप थ्री एक्स प्लस में फोर और फाइव एक्स माइनस में सेवन और फिर प्लस फोर, यानी ये प्लस फोर अपॉन में फिर यही फाइव और एक्स की वैल्यू क्या है आप कह सकते हो, फिर वही थ्री एक्स प्लस में फोर अपॉन में फाइव एक्स माइनस में सेवन और फिर माइनस थ्री। देखिए यहाँ पर कोई चेंज नहीं करना है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये भी क्या आ जाएगा फोर्टी वन अपॉन में फोर्टी वन, ठीक है, और जब कटिंग हो जाएगा तो ये एक्स। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पर फॉग और गॉफ इक्वल है, यानी आई ए और आई बी इक्वल है जो फंक्शन में पूछा गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन तो प्रूफ हो गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जांपल है आपका एनसीईआरटी का, आप ये कह सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ एक छोटा सा एक सिंपल क्वेश्चन और ले लेते हैं जो कुछ न्यूमेरिकल की फॉर्म में देते हैं। अब देखिए एक क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, उसको लिख लेते हैं पहले। Let f two three four and five such that आप कह सकते हो three four five nine and g three four five nine और ये आप कह सकते हो सेवन इलेवन एंड फिफ्टीन, ठीक है। फंक्शन, फंक्शन डिफाइन एस, अब देखिए यहाँ पर F two equal to three है, F three equal to four है और F four F five equal है किसके, फाइव के, एंड जो जी है, जी फोर है इक्वल है आपका यहाँ पर सेवन के, ठीक, और यहाँ पर एंड G five and G nine equal है आपका इलेवन के, ठीक है। और बोला गया फाइंड गॉफ, ठीक है, ये बोला गया है फाइंड गॉफ। तो इसको नेक्स्ट पॉइंट से कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर, ताकि आपको समझ में आए। देखिए अब यहाँ पर क्या बोला गया है, सॉल्यूशन पहले देख लेते हैं, निकालना क्या है हमने, निकालना तो यहाँ पर गॉफ है हमने, ठीक है। कुछ चीज़ें देख लेते हैं। क्या बोला गया है कि गिवन में क्या क्या दिया हुआ है, पहले गिवन देख लेते हैं। बोला गया है कि जो एफ टू है, यानी जो फंक्शन डालते हैं टू के, तो क्या वैल्यू निकलती है थ्री, और एफ थ्री अगर हम डालते हैं तो क्या वैल्यू निकलती है फोर, और यहाँ पर बोला गया एफ फोर और एफ फाइव, यानी आप डालते हैं तो क्या निकलता है फाइव, ठीक है। एक ये वैल्यू दे रखी है आपको, और दूसरी यहाँ पर है जी थ्री, यानी जी फोर की, तो क्या निकलता है सेवन, और जी नाइन डालते हैं तो क्या निकलता है आपका इलेवन, ठीक है। अब निकालना क्या है गॉफ। अब गॉफ निकालने के लिए अब देखिए क्या है जी, अब देखिए जी यानी गॉफ आप टू कह सकते हो या फिर जी एफ टू कह सकते हो, ठीक। और आप यहाँ पर देखिए अगर मुझे गॉफ निकालना है, अब गॉफ के कितने फंक्शन है यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, ये, ये है आपका यहाँ पर जी वाले फंक्शन और यहाँ पर है एफ वाले फंक्शन। तो आप देखिए यहाँ पर अगर मुझे टू निकालना है, ठीक है, अगर मुझे यहाँ पर एफ जो दे रखा है वही लेके चलेंगे। अब देखिए जैसे ये मेरा टू दे रखा है एफ, ठीक है, अब मैंने निकाला गॉफ, तो गॉफ यानी G F two, G F two यानी एफ टू में यहाँ पर कौन सी वैल्यू दे रखी है थ्री, तो मैंने यहाँ लिख लिया थ्री, ठीक है। और जी थ्री क्या डिफाइन करता है, जी थ्री डिफाइन करता है आपका सेवन, ठीक। अब जैसे मान लीजिए मैं डिफाइन करता हूँ यहाँ पर आपका गॉफ थ्री जो है यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं इसको क्या लिखूँगा जी एफ थ्री, ठीक, और जी एफ थ्री क्या शो करता है, जी एफ थ्री शो करता है फोर, तो मैं देखूंगा कि यहाँ पर जी की वैल्यू क्या है, यहाँ पर फोर में सेवन, यानी ये भी आपका सेवन आ गया, ठीक है। अब मान लीजिए गॉफ जो है मैं यहाँ शो करता हूँ फोर, ठीक है, अब मैं यहाँ पर शो करता हूँ फोर। अब देखिए यहाँ पर मैं एफ फोर लिखा है यहाँ पर, और मैंने देखा कि एफ फोर के लिए वैल्यू क्या है फाइव है, ठीक, और एफ जी फाइव में यहाँ पर है आपका इलेवन, ठीक है। तो I hope ये चीज़ समझ में आ रही होगी। और गॉफ निकाला हमने फिर फाइव का, फिर जी एफ और ये आपका फाइव, तो यहाँ पे जी फाइव का है आपका फाइव ही है और जी फाइव के लिए आपका है इलेवन, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि किस तरीके से मैंने वैल्यू यहाँ पर निकाली है। तो ये है आपका गॉफ। अगर फॉग निकालने को बोला जाता तो आप कैसे निकालते कि एफ यहाँ पर निकालते फॉग में, यानी जो वैल्यू है जी की वो रख लेते पहले, ठीक है ना। अब जी थ्री यहाँ पर हम निकाल नहीं सकते, जैसे मान लीजिए वो वैल्यू होती तो हम इसको डिसाइड कर लेते, जैसे मान लीजिए थ्री है तो हम थ्री रखते, ठीक है, और फिर हम इसको क्या कर लेते, ब्रैकेट में बंद करके जी थ्री कर लेते, और यहाँ पर इन केस जो है आपकी वैल्यू होती जी थ्री की, ठीक है, जैसे यहाँ पर है ही नहीं, जी थ्री की वैल्यू है यहाँ पर सेवन, जैसे यहाँ पर वैल्यू है यहाँ पर सेवन, ठीक है, और एफ सेवन की वैल्यू अगर कोई होती यहाँ पर तो हम पुट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये तो मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा पार्ट समझाया है, क्वेश्चन यहीं तक था आपका, ठीक है। I hope कि ये क्वेश्चन जो है समझ में आए होंगे। तो इसी के साथ जो है हम कंपोजिट फंक्शन कंप्लीट करते हैं, ठीक है। Thank you. How to find inverse function, ठीक है, कि इन्वर्स फंक्शन क्या होते हैं और ये कैसे जो है सॉल्व होते हैं, ठीक है, इसके अंदर हम जानेंगे, ठीक। तो बेसिकली आप कह सकते हो इन्वर्स फंक्शन जो है दो तरीके के होते हैं, ठीक। एक आप कह सकते हो when function is given as a set form, ठीक है, ऐसे फंक्शन जो सेट के फॉर्म में दे रखे हो तो उसे इन्वर्स फंक्शन कहते हैं। एंड then दूसरा जो है आपका कह सकते हो व्हेन जो फंक्शन है यहाँ पर is given as given as a आप कह सकते हो पॉलिनोमियल फंक्शन, ठीक है। देखिए बेसिकली यहाँ पर जो सेट फंक्शन है, जैसे यहाँ पर मैं अगर इसका एक कुछ एग्जांपल देने की कोशिश करूँ तो आप ये कह सकते हो, जैसे तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इसके बारे में बात करते हैं सेट फॉर्म के फंक्शन के बारे में कि कैसे निकालते हैं इसका इन्वर्स फंक्शन। तो बेसिकली अगर मान लीजिए आपके पास एक क्वेश्चन दे रखा है कि when f is given as set, गिवन है set f equal to one four and two five and three six, ठीक है। यानी इस तरीके से एक फंक्शन दे दिया आपको और बोला गया कि इन्वर्स फंक्शन निकालिए। तो बहुत सिंपल है, जब भी हमें इन्वर्स फंक्शन निकालने के लिए बोला जाए, ठीक है, ये शो करते हैं इन्वर्स फंक्शन, तो जो भी इस फॉर्मेट से लिखा है वन फोर, वो चेंज होकर किसमें हो जाएगा, फोर वन में, ठीक है। यानी one four become four one, two five किसमें चेंज हो जाएगा, फाइव टू में, ठीक। एंड जो थ्री सिक्स है वो किसमें चेंज हो जाएगा, सिक्स थ्री में, ठीक है। यानी यहाँ पर आप कह सकते हो कि जो अगर मान लीजिए एक्स वाई है वो चेंज होकर किसमें हो जाए, वाई एक्स में, ठीक है। तो इसको बोलते हैं सेट के फॉर्म में फंक्शन जो दिया है उसको इन्वर्स में चेंज करना, ठीक है। I hope कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी। यानी यहाँ पर जो बेसिकली जो आपका आंसर है एफ इनवर्स, वो क्या आया है आपका four one and five two and six three, ठीक है। ये आपका क्या है, इनवर्स फंक्शन हो गया, ठीक। आगे करते हैं, आगे जानते हैं हम लोग और कौन सा फंक्शन होता है जो विदाउट सेट होता है। अब देखिए क्वेश्चन के फॉर्मेट में अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं, जैसे मैं मान लीजिए when f is given as इस तरीके से, यानी एफ एक्स के फॉर्म में दिया जाए टू एक्स प्लस वन, ठीक है। अब बोला गया है कि इसका आप इन्वर्स निकालिए, तो बहुत सिंपल है, इसको बहुत ध्यान से सुनिएगा। जैसे we put f x equal to y, यानी जो एफ एक्स है उसकी जगह वाई पुट कर दीजिए, यानी ये इक्वेशन दे रखी है फर्स्ट, यानी मैं यहाँ पर वाई पुट कर रहा हूँ और टू एक्स प्लस वन, और यहाँ से आप एक्स की वैल्यू निकाल दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये वन जो है यहाँ पॉजिटिव में, यहाँ जाकर नेगेटिव में हो जाएगा, टू एक्स हो गया, और यहाँ पर वाई माइनस टू, यहाँ पर क्या बच गया, सिर्फ एक्स। तो ये जो है आप कह सकते हो एफ इनवर्स क्या निकला यहाँ पर, आप कह सकते हो y minus one upon two, ठीक है। ये कह सकते हो आप क्या है, इस फंक्शन का इन्वर्स है, ठीक है, इन्वर्स। थोड़ा सा और एक डिफिकल्ट क्वेश्चन लेते हैं, ठीक है, और इसको करने की कोशिश करते हैं। देखिए क्वेश्चन है यहाँ पर, consider f such that R to R, यानी जो फंक्शन है रियल नंबर से रियल नंबर में जाना चाहिए, given by f x equal to four x plus three, show that F is invertible, find the inverse of function. ठीक है, देखिए यहाँ पर इन्होंने क्या बोला गया है, बोला गया है कि जो फंक्शन है वो आर से आर में जाना चाहिए, ठीक है, और फंक्शन ये दिया गया है और इसमें पूछा गया है कि इन्वर्टिबल होना चाहिए एंड then inverse होना चाहिए। देखिए इन्वर्टी का, का मतलब है कि, कि जो इन्वर्स है, देखिए इन्वर्टिबल का मतलब है कि जो फंक्शन है वो एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं करता है, यहाँ पर ये जानना है। ठीक है, तो उससे पहले फंक्शन इन, अ, एग्जिस्ट करता है तो उससे पहले कुछ कंडीशंस होती हैं जो हमें प्रूफ करनी होती हैं। ठीक है, तभी इससे पहले जो है हमने जो किया उसके अंदर कोई ऐसी कंडीशन नहीं थी कि फंक्शन जो है आर से आर में जाना चाहिए या फिर एन से एन में जाना चाहिए, ऐसी कोई कंडीशन नहीं थी। तो इसलिए हमने ईजिली जो है हमने इन्वर्स फंक्शन निकाल दिया। ठीक है, लेकिन इसमें क्या बोला गया है, जो फंक्शन है वो आर से आर में जाना चाहिए और जो एफ एक्स है वो ये दे रखा है और इन्वर्टिबल होना चाहिए, तब जाके इन्वर्स निकालना है आपने। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर सॉल्यूशन करने से पहले वन वन और ऑन टू प्रूफ करना होगा। ठीक है, और वन वन और ऑन टू प्रूफ होगा तो फिर हमें पता लगेगा कि जो एफ इन्वर्स है वो एग्जिस्ट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग ले लेते हैं here f such that R to R, यहाँ पर आप कह सकते हो गिवन एफ एक्स कितना दे रखा है हमें, फोर एक्स प्लस थ्री। ठीक है, ये वाला फंक्शन यहाँ पर उतार दीजिए और फिर हम लोग लेट, लेट कर लेते हैं, लेट जो एक्स और वाई हैं वो किससे बिलोंग करते हैं, आर से। ठीक है, यानी रियल नंबर से, यहाँ पर जो एक्स और वाई होंगे। तो वन वन कंडीशन क्या होती थी हमारे पास कि एफ एक्स जो है इक्वल रख दो एफ वाई के, अगर एक्स और वाई अलग हो जाते हैं, प्रूफ हो जाते हैं इक्वल, तो आप कह सकते हो कि वो क्या है, वन वन फंक्शन है। अब जो एफ एक्स है यहाँ पर वो क्या है, फोर एक्स प्लस थ्री, और एफ वाई अगर बनाना है तो यहाँ पर एक्स की जगह वाई रख देते हैं। ठीक है, तो फोर वाई प्लस थ्री, और यहाँ पर जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, एक्स आएगा और वाई आएगा, यानी एक्स और वाई आएगा। तो जिससे ये मैं कह सकता हूँ कि ये जो है फंक्शन क्या है, वन वन फंक्शन हो गया। ठीक है, वन वन तो हो गया। अब आगे प्रूफ करते हैं हम लोग, क्या प्रूफ करेंगे इसमें, ऑन टू। तो यहाँ पर बहुत सिंपल है कि लेट जो y है मेरा क्या है, फोर एक्स प्लस थ्री, ठीक है, यानी जो एफ एक्स है मैंने उसको वाई लेट कर लिया, यानी ये जो एफ एक्स था इसको मैंने यहाँ पर वाई लेट कर लिया, four x equal to three, ठीक है। और अगर मैं एक्स निकालूंगा तो एक्स क्या निकलेगा मेरा, x equal to y minus three upon four, ठीक है। ये मेरा क्या निकलेगा, एक्स की वैल्यू निकलेगी, और ये एक्स की वैल्यू मैं दोबारा से इस फंक्शन के अंदर डालूंगा, ठीक है। अब देखिए कैसे, जैसे मान लीजिए मैं एक्स बिलोंग करता है आर से, तो वाई भी बिलोंग करना चाहिए मेरा आर से, ठीक है। जो पुट एक्स जो है मेरा क्या था, वाई माइनस थ्री और फोर, ठीक है। ये मैं वैल्यू किस में डालूंगा, इस एफ एक्स के अंदर, ठीक है। ये एफ एक्स इक्वल टू क्या था मेरा, फोर एक्स प्लस थ्री, और एक्स की वैल्यू आपको पता है, तो यहाँ पर मैंने लिखा एक्स की वैल्यू क्या, वाई माइनस थ्री और फोर, तो यहाँ पर फोर और यहाँ पर वैल्यू मैंने डाल दी ये वाली वाई माइनस थ्री और फोर प्लस में थ्री। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका जो यहाँ पर आएगा वो आएगा आपका वाई, ठीक है। यानी जो एफ एक्स आया वो किसके इक्वल आया, वाई। तो आप ये कह सकते हो यहाँ पर कि ये F is on to function, ठीक है। जब मैंने ये कह दिया कि ये जो है वन वन भी है और ऑन टू भी है, तो आप ये कहोगे कि यहाँ पर ऑन टू और वन वन है, तो इस वजह से यहाँ पर एग्जिस्ट करेगा, एफ इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कह सकते हो thus f is one one and onto, यानी ये दोनों मैंने प्रूफ कर दिए हैं, ऑन टू है, and therefore F inverse exist, ठीक है। तो हमारे पास कौन कौन सी टर्म्स थी वो उसको लिख लेते हैं एक बारी। हमारे पास टर्म्स थी f x equal to four x plus three, जिसमें से हमने वाई मान लिया था इसको, फोर एक्स प्लस थ्री, और एक्स की वैल्यू हमारी क्या आई थी, y minus three, y minus three upon four, यानी ये वैल्यू आई थी हमारी, ठीक है। ये हम सॉल्व करके आए हैं पिछला। अब देखिए यहाँ पर मैं गॉफ और फॉग भी निकालूंगा, ठीक है, तभी इन्वर्टिबल होगा और ठीक है, गॉफ और फॉग को इक्वल करूंगा, अगर इक्वल आएगा तो इन्वर्टिबल भी होगा ये, ठीक है। अब देखिए जैसे मैं कर लेता हूँ let us define g such that R to R, ठीक है, बाय जी एक्स। अब देखिए जी एक्स क्या है मेरा, यानी ये वाई की वैल्यू हमने निकाली, एक्स की वैल्यू निकाली थी ना, तो यहाँ पर मैं एक्स रख लूँगा खाली बस, x minus three upon four, ठीक है। और मैं क्या करूँगा, गॉफ निकालूंगा, गॉफ, ठीक है। और गॉफ किसके प्रेजेंस में निकालूंगा, एक्स की, यानी क्या होगा, जी एफ एक्स, यानी एफ एक्स क्या है मेरा, ये है फोर एक्स प्लस थ्री, और इस फंक्शन के अंदर मैं डाल दूंगा, यानी जी एक्स ये है ना मेरा, ठीक है, एक्स माइनस थ्री, तो मैं इसके अंदर ये एक्स के अंदर ये वाली वैल्यू डाल दूंगा, ठीक है। तो ये मेरा जी फोर एक्स प्लस थ्री कितना आएगा, एक्स के अंदर मैं ये डालूंगा तो फोर एक्स प्लस थ्री, ठीक है, एंड माइनस थ्री अपॉन में फोर, तो मेरा आएगा यहाँ पर एक्स, ठीक। एंड then अगर मैं फॉग निकालूंगा, ठीक है, वाई के प्रेजेंस में, तो क्या आएगा, अब देखिए यहाँ पर एफ जी वाई, ठीक है, तो यानी एफ जो है मेरा यहाँ पर, जो जी वाई होगा मेरा यहाँ पर, वो किस फॉर्म फॉर्मेट में होगा, इस फॉर्मेट में, ठीक है, ये रहा y minus three upon four, और इसको मैं निकालूंगा इस तरीके से इसमें डाल के, ठीक है। ये, ये चीज़ ध्यान रखना, एक बार मैंने इसको x के साथ लिया है, एक बार मैंने इसको y के साथ लिया है, ठीक है, और इसी में डालेंगे जिसमें हम डालते आए हैं, यानी फोर एक्स प्लस थ्री के अंदर हम डालेंगे ये वाली वैल्यू। तो जब हम डालेंगे तो क्या आएगा, four y minus three upon four plus three, तो ये आ गया वाई, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, एक बार लेट करके हमने जी एक्स बनाना है उसको, और एफ एक्स तो आपको पता ही है। तो याद रखें कि गॉफ और फॉग जब इक्वल आ जाए, ठीक है, यानी यहाँ पर इक्वल आए हैं एक्स और वाई, ठीक है, इक्वल आ चुके हैं आपके, ठीक, तो आप ये कह सकते हो ये क्या है आपका, इन्वर्टिबल है, ठीक। तो बहुत यहाँ पर आप बता सकते हो hence f is inverse and the inverse of f is given by y minus three, ठीक है, जो हमने निकाला था उस फॉर्मेट से ही हम निकाल सकते हैं, ये रहा, ठीक है, y minus three. तो ये सारा प्रोसेस करके दिखाना पड़ेगा, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है गॉफ और फॉग, ठीक है। गॉफ में हमने इसको माना है, यानी जो x की वैल्यू निकाली थी ना हमने, तो y की जगह पे हमने यहाँ पर x को रखना है, ठीक है। और फिर एक बार हमने डालनी है एफ एक्स के अंदर वही वैल्यू, और फिर फॉग वाली वैल्यू डालनी है, और निकाल के ये दिखाना है हमने कि फॉग और गॉफ इक्वल हैं, और जिससे एक्स वाई इक्वल है तो ये इन्वर्टिबल हो जाएगा, और यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बड़ा ध्यान से करिएगा जब आए यहाँ पर, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन था जिसमें are to are में जाएगा, यानी जो प्रॉब्लम है उसको यहाँ से मैनेज करनी है, यानी जो फंक्शन है आर से आर में जाना चाहिए, ठीक है। अब देखिए कुछ और भी चीज़ें होती हैं जो आपको मैं बता दूं। जैसे अगर मैं आपको बताऊं कि एफ फंक्शन का आप इन्वर्स निकालते हैं, ठीक है, तो एफ इन्वर्स आता है, और एफ इन्वर्स का आप दोबारा इन्वर्स निकालते हैं तो एफ आ जाता है, ठीक है। जैसे आपने सबसे पहले वाले क्वेश्चन में हमने देखा था कि मेरे पास एक सेट था टू वन इस तरीके से और फोर फाइव, ठीक, और इसका मैं क्या निकालता था, फंक्शन निकालता था, यानी इन्वर्स निकालता था। जब मैं इन्वर्स इसका निकालता था, यानी आर इन्वर्स कर दिया मैंने, तो क्या करता था, ये सारी वैल्यू उल्टी कर देता था, वन और टू और यहाँ पर फाइव और फोर, ठीक है। तो ये आर इन्वर्स हो गया, यानी फंक्शन का इन्वर्स हो गया। और दोबारा से इसका इन्वर्स कर दूं अगर मैं, तो क्या होगा, ये वैल्यू किसकी तरह बन जाएगी, इसकी तरह, ठीक है, यानी टू वन और फोर फाइव, ठीक है। यानी यहाँ पर आप कह सकते हो आर इन्वर्स और उसका इन्वर्स क्या होगा, आर के इक्वल होगा, ठीक है। इस फॉर्मेट से भी हम देख सकते हैं जिस तरीके से हम पहले करके आए हैं, इस फॉर्मेट से, ठीक है, यानी इस फॉर्मेट को भी हम लोग घुमा सकते हैं। कहने का मतलब क्या था, इसको हमने एफ इन्वर्स निकाला था, ये आया था आपका, ठीक है। और अगर आप चाहें तो इससे अगर इसका दोबारा से इन्वर्स आप कर दें, ठीक है, तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा। जब हमने एफ इन्वर्स निकाला था तो y equal to two x plus one किया था, जिससे हमने क्या निकाला था, वाई माइनस टू और एक्स को अलग कर दिया था। और इसमें अगर हम दोबारा करें तो हम लोग इसको किसके इक्वल रख देंगे, एक्स के इक्वल रख देंगे और वाई को निकालेंगे। जब वाई को निकालेंगे तो फंक्शन किस तरीके से आ जाएगा, टू इससे मल्टीप्लाई आ जाएगा और फिर से वो क्या आ जाएगा, बहुत सिंपल, मतलब फिर से क्या आ जाएगा आपका, टू एक्स, टू एक्स और ये साइड में जाएगा प्लस वन और इक्वल टू वाई, ठीक है। ये देखिए, ठीक है, I hope कि ये चीज़ समझ में आई होगी आपको।